नमस्कार, आप देख रहे हैं स्वतंत्र खबर, जन की आवाज सच्चाई के साथ। पौड़ी जिले में एक शिक्षक को शराब पीकर स्कूल में आना और बच्चों के साथ गाली गलौज करना भारी पड़ गया। इन्हीं हरकतों के कारण शिक्षक को सस्पेंड भी कर दिया गया। फिलहाल शिक्षक को उप शिक्षा अधिकारी दफ्तर रिखणीखाल में अटैच कर दिया है। आपको बता दें कि मामला रिखणीखाल ब्लॉक के प्राइमरी स्कूल का है। वहीं शिक्षक आए दिन अपनी हरकतों की वजह से सुर्खियों में बने रहते हैं। ऐसा ही मामला दूरस्थ ब्लॉक रिखणीखाल के प्राथमिक विद्यालय किलबोखाल का सामने आया है, जहां पर सहायक अध्यापक देवेंद्र लाल पर स्कूल में शराब पीकर आना तथा बच्चों के साथ मार पिटाई और अभद्र भाषा का प्रयोग करने के आरोप लगे। इस मामले में जिला शिक्षा अधिकारी प्रारंभिक शिक्षा सावेद आलम ने सहायक अध्यापक देवेंद्र लाल को निलंबित कर दिया। बताया कि शिक्षक से लिखित रूप से इस प्रकार की कार्रवाई की पुनरावृत्ति नहीं करने के लिए सख्त हिदायत दी गई है, लेकिन सहायक अध्यापक द्वारा विभागीय अफसरों के आदेशों की अवहेलना की गई। इसके साथ ही कर्मचारी आचरण नियमावली का भी उल्लंघन किया गया है।
हाँ देवेंद्र पाल नाम के शिक्षक हैं, जिनकी सीएम हेल्पलाइन पे भी शिकायत की गई थी, बाद में बीडीसी के उसमें भी हुआ। तब मेरे द्वारा तभी उन पर फ़ोन, वहाँ के जो शिक्षा अधिकारी हैं उनसे बात की गई और उन्हें जांच के लिए निर्देशित किया गया। प्रारंभिक जांच के बाद उन्हें निलंबन की कार्रवाई की गई है। निश्चित रूप से जो कार्रवाई जो उनके द्वारा कृत्य किया गया है वो कर्मचारी आचरण नियमावली का स्पष्ट उल्लंघन है और उनके द्वारा विभाग की छवि को धूमिल भी किया गया। इससे पूर्व में भी उन्हें पूर्व में भी सस्पेंड किया गया था और इस शर्त के साथ उनका आलम्बन किया गया था यदि भविष्य में इस चीज़ की वजह से सेवा समाप्ति की कार्रवाई की जाएगी। लेकिन उनके कार्यव्यवहार में किसी तरह का कोई सुधार दृष्टिगोचर अभी तक नहीं हुआ है और अगर आवश्यकता हुई और जांच अधिकारी की संस्तुति, जांच अधिकारी हमने नामित किए हैं, अगर उनके द्वारा संस्तुति की जाएगी तो निश्चित रूप से सेवा समाप्ति की कार्रवाई प्रारंभ कर दी जाएगी।
अपने क्षेत्र की खबर के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं। सबसे पहले खबर को पाने के लिए।